स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel के अंदर। आप देख रहे हैं SKN Agro News. तो किसान मित्रों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपका लहसुन भी इस तरीके से पीलापन आ रहा है लहसुन के अंदर, कहीं कहीं पत्ते पीले हो रहे हैं, ये देखिए इस तरीके से, और पौधे की जड़ें सूख रही है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके का पौधा हो जाता है, इसकी ग्रोथ भी रुक चुकी है और पीलापन आ गया है। इसको भी मैं आपको निकाल के दिखा दूं कि इसके अंदर हो क्या रहा है एक्चुअल में। तो ये देखिए, इसकी जड़ को सारा ख़त्म हो चुकी है जड़ बिल्कुल ही, और fungus भी है इसके अंदर और जो कीट भी हैं वो भी हैं। तो इसके लिए आपको क्लोरोपायरीफॉस के साथ थाइफिनेट मेथाइल या थाइमोक्सोम मिक्स करके पानी के साथ ड्रेंचिंग करना है, या फिर आप इसको खाद या रेत के अंदर मिला के छिड़काव कर सकते हैं। तो इस तरीके से जड़ में बीमारी लगने से पौधे की ग्रोथ रुक चुकी है और ऊपर पीलापन आ चुका है। तो इसमें आप अगर ये उपाय करेंगे, इसकी निराई गुड़ाई करके, तो ये सब ठीक हो जाएंगे। किसान भाइयों, इस तरीके से आप भी पह-, पहली निराई गुड़ाई कर ले लहसुन के अंदर। तो इसके लिए मैं कुछ जो रेगुलर यूज़ होती हैं वो दवा मैं आपको यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि अगर मान लो आपकी जड़ में कोई वायरस है पौधे की और एक सफ़ेद कीड़ा अगर जड़ को काट रहा है, तो आप उसके लिए सबसे अच्छा रहेगा ये देखिए, इसके लिए आप क्लोरोपायरीफॉस बीस प्रतिशत ई सी, ये insecticide है और टर्मिसाइड भी है। तो ये दोनों प्रकार से काम करेंगे। अगर ये कीड़ा अगर ज़मीन के अंदर है तो सबसे पहले तो आप इसको यूरिया खाद के अंदर मिला के भी खेत के अंदर छिड़काव करके उसके बाद आप उसमें सिंचाई कर दें। लहसुन में पहले निराई गुड़ाई कर लें, उसके बाद आप इसको यूरिया खाद में मिला लें। अब मिलाना कितना है, आधा लीटर आपको एक बीघे के अंदर यूज़ करना है। और मान लो अगर कीड़ा नहीं है और fungus लग रहा है, मान लो आप एक पौधा उखाड़ के देखिए और उसके अंदर fungus है और चिपचिपापन, अगर जो पौधा है उसकी कुल्ली है वहाँ पर चिपचिपा पदार्थ हैं और ऐसे सड़ रहा है, अगर तने से नीचे जड़ से ऊपर, तो उसके लिए अगर fungus है इस लहसुन के पौधे में, जिससे भी पीला हो सकता है, उसके पत्ते पीले हो सकते हैं, तो उसके लिए fungus के लिए आप fungicide का यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये थाइफिनेट मेथाइल है सत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी, ये सिस्टमिक fungicide है। इसको भी आप खाद में, यूरिया खाद के साथ मिक्स करके छिड़काव करके सिंचाई कर सकते हैं, या फिर आप ये भी ले सकते हैं। देखिए ये एलियट है और ये भी आप ज़मीन में खाद के साथ मिक्स कर सकते हैं या पानी के साथ गोल बनाकर, ये भी एक सिस्टमिक fungicide है और ये भी नहीं मिल रहा है तो आप फिर जो थाइमोक्सोम आता है, थाइमोक्सोम भी आप पानी के साथ दे सकते हैं या खाद में मिलाकर उसके ऊपर टॉप ड्रेसिंग करके सिंचाई कर सकते हैं। और साथ में अगर टॉनिक भी दे तो बहुत अच्छा है। देखिए मैं यहाँ पर बायोजाइम का ये टॉनिक लेके आया हूँ और, और कुछ ग्रोथ बूस्टर भी है यहाँ पर और होम्योसिन भी है। ये देखिए ये होम्योसिन है, एक्टिवेटेड न्यूट्रिएंट स्टेबलाइज़र है ये, ये भी ये लहसुन के अंदर आप डाल सकते हैं। तो इससे आपका जो लहसुन में पीलापन है वो ख़त्म हो जाएगा। और अगर मान लो जड़ के अंदर कोई कीड़ा है तो उसके लिए कीटनाशक है क्लोरोपायरीफॉस, इससे तो हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो ही जाएगा। तो आप इनमें से कोई भी एक दवाई का चयन करके लहसुन की फसल के अंदर आप डाल सकते हैं। आप डालने का दो तरीका है, या तो आप खाद के साथ मिक्स करके डाल सकते हैं या रेत के अंदर जो बनास की रेत होती है, बारीक रेत, नदी की रेत, उसमें मिक्स करके क्लोरोपायरीफॉस को छिड़काव कर दें, सिंचाई के पहले करें और बाद में सिंचाई कर दें। और अगर ये दोनों तरीका भी नहीं हो रहा है तो आप इसमें पानी का गोल बनाकर ड्रेंचिंग कर सकते हैं ड्रिप के माध्यम से। इसके अंदर आप ड्रिप के माध्यम से पानी के साथ छोड़ेंगे तो भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो इस तरीके से आप इस लहसुन के अंदर लगने वाली बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं। ये क्या जड़ से रिलेटेड बीमारी है, ये सारी बीमारी fungus भी जड़ के ऊपर fungus लग जाता है और जड़ के अंदर भी कीट लग जाता है, insect वगैरह, तो इससे पीलापन हो जाता है और पौधे की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। आप और अगर प्रैक्टिकल वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर देखिए अपने जो लहसुन का फसल है उसके अंदर करूँगा, तो वो मैं आगे अपलोड करके आपको दिखा दूँगा किस तरीके से इसको मिक्स करके टॉप ड्रेसिंग करके सिंचाई करते हैं और निराई गुड़ाई कैसे करते हैं उसके बारे में भी हम आपको आगे बताएंगे। तो फ़िलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, ये छोटी सी जानकारी थी और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। और हंड्रेड परसेंट आपका जो जड़ से रिलेटेड लहसुन के अंदर बीमारी है वो सारा ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर एक तो इंसेक्ट होता है सफ़ेद कलर का, अभी मिल नहीं रहा है, और कुछ fungus के कारण भी ये सड़ रहा है। जो fungus होती है यहाँ पर लगती है और कीट होता है इनकी जड़ों को नष्ट कर देता है और पौधे की जो पैदावार है, ग्रोथ है, उसको रोक देता है, इसकी बढ़वार को रोक देता है और पीलापन हो जाता है, पूरा पौधा पीला होके धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। तो यही मेन समस्या है लहसुन में अभी जो किसान भाइयों को देखने को मिल रही है, क्योंकि जो ये फसल है चालीस पैंतालीस दिन के आसपास की हो चुकी है और अभी इसमें ये उट्टी फर्स्ट लहसुन है और इसमें पहली निराई गुड़ाई अब इसके अंदर करके ये सारा ट्रीटमेंट करेंगे। इसके अंदर आप सल्फर भी डाल सकते हैं, सल्फर के साथ आप और भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, ग्रोथ बूस्टर और एंटीबायोटिक ये सब आप मिक्स करके खाद के अंदर मिला के आप छिड़काव कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से फसल का ग्रोथ होगा और बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी फसल। तो किसान भाइयों, ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए हमें, और अगर आपके मन में कोई सवाल हो, शंका हो तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। और आगे बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहेंगे लहसुन के ऊपर और भी बहुत सारी फसलों के ऊपर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।